हेलो एवरीवन, नमस्कार। UPSC previous year question series में ये हमारा सेकंड पार्ट है। इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं कैसे क्वेश्चन को लॉजिकली अटेम्प्ट कर सकते हैं, ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं, इंटेलिजेंस गैसिंग कर सकते हैं और अपने स्कोर को जो है बूस्टअप कर सकते हैं। पहले पार्ट में हमने 10 क्वेश्चन को डिस्कस किया था, वो पार्ट आप ज़रूर देख लेना। उसके बाद सेकंड पार्ट में हम लोग 11 से लेकर 20 तक क्वेश्चन को कवर करेंगे। 2017 का ये UPSC का पेपर है, 2017 से 2020 के क्वेश्चन पेपर को हम लोग कवर करेंगे। सबसे पहले बात की जा रही है क्वेश्चन नंबर 11 के अंदर स्टेटमेंट दी गई है, क्वेश्चन पूछा गया, उसके बाद तीन स्टेटमेंट दी गई, आपको टिक करना है सही कौन सा है। Which of the following statements is are correct regarding the monetary policy committee, यानी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में तीन स्टेटमेंट दी गई है, मौद्रिक नीति समिति के बारे में, तो इसके बारे में पूछा गया। देखिए यूपीएससी एनसीईआरटी के अंदर ये क्लियर कट मेंशन है। अगर आपने जितनी फॉरेन एक तरीके से पॉलिसीज़ होती है इकोनॉमिक में, दो तरह की पॉलिसीज़ होती है, एक होती है मॉनेटरी पॉलिसी और दूसरी होती है फिस्कल पॉलिसी। मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में डिसीजन जो लिए जाते हैं वो बैंक के द्वारा या सेंट्रल बैंक जो होते हैं आरबीआई के द्वारा लिए जाते हैं, जिसमें इंटरेस्ट रेट्स को लेकर एक तरीके से डिसाइड किया जाता है कि पर्टिकुलर इंटरेस्ट रेट कितनी होगी, ये सारी चीज़ों को लेकर। इसमें ये फंक्शन है बैंक का, राइट। तो इसमें जो तीन नंबर स्टेटमेंट दी गई है कि ये फंक्शन करेगी under the chairmanship of chairmanship of union finance ministry, तो ये स्टेटमेंट गलत है, राइट। तो तीसरी स्टेटमेंट गलत होगी, तो इसका मतलब क्या है, option C and option D दोनों एलिमिनेट हो जाएंगे। अब हमारे पास एक या दो, ए या बी, पहला स्टेटमेंट जो बिल्कुल सही होगा क्योंकि दोनों के अंदर एक है। अब सिर्फ चेक करना है कि सेकंड स्टेटमेंट सही है या गलत है। तो यहाँ पर दो बातें बताई गई है। It is a twelve member body, इसके अंदर बारह मेंबर इसके अंदर हैं, तो मान लेते हैं कि हमें नहीं पता कि ट्वेल्व मेंबर है कि नहीं है। बाद में जो सेकंड स्टेटमेंट दी गई है कि एक बॉडी बनती है फंक्शन करने के लिए, क्या ये हर साल रिकंस्टिट्यूट की जाएगी? ये स्टेटमेंट ऐसा लगता है कि अगर मान लेते हैं मॉनेटरी फंक्शन करना है किसी बैंक को, तो हर साल का जो एक साल का टर्म नहीं होगा, क्योंकि वो लंबे टाइम तक पीरियड एक तरीके से फंक्शन करेगी। तो ये वाली स्टेटमेंट लगता है कि लॉजिकली सही नहीं है, ये सेकंड पार्ट। और इसके अलावा कि इसमें केवल छः मेंबर होते हैं, ये तो अगर आपको पता तो वैसे हो जाएगा, फिर भी लॉजिकली अटेम्प्ट करना है तो रिकंस्टिट्यूट हर साल रिकंस्टिट्यूट नहीं होती। इसका एक फंक्शन जो है स्टेबिलिटी को लेकर, और स्टेबिलिटी तभी होगी जब ये लंबे टाइम तक थोड़ा काम करे ताकि डिसीजन पर कोई ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट ना पड़े। तो ये वाला स्टेटमेंट आप देखेंगे सेकेंड पार्ट को, तो ध्यान से आप इन क्वेश्चन को पढ़ना, स्टेटमेंट को देखना और उसके बाद आप डिसीजन लेना, अटेम्प्ट करना क्वेश्चन को, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन केवल एक बच जाएगा, एक, ठीक है, ए हो जाएगा इसका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, यहाँ पर पूछा गया मणिपुरी संकीर्तन के बारे में, यानी आपने अगर याद हो तो सीसीआरटी के अंदर भी मेंशन है, जितने भी क्लासिकल फॉर्म ऑफ डांसेज हैं, डांसेज को लेकर, आर्ट एंड कल्चर को लेकर क्वेश्चन लगातार यूपीएससी पूछती रही है। इवन पिछले कुछ सालों में 2017 के बाद जो पेपर हुए हैं उसमें हिस्ट्री को मोस्ट डिफिकल्ट और कॉम्प्लिकेटेड पार्ट में एक तरीके से कन्वर्ट कर रहा है यूपीएससी। थोड़ा चैलेंजिंग है बट करेंगे। तो यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दी गई है।
मणिपुरी, मणिपुरी संकीर्तन के बारे में। पहली स्टेटमेंट आप देखेंगे, it is a song and dance performance, ये सॉन्ग और डांस परफॉर्मेंस है, राइट। सेकंड स्टेटमेंट बोल रहा है कि, अ, सिम्बल्स जो है इसके अंदर ओनली म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जो परफॉर्म किया जाता है। यहाँ पर इसमें एक इसका हिंदी रूपांतरण देख लीजिए, करताल बोलते हैं सिंबल को, राइट। करताल इसमें केवल एक इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है। जब इस तरह की स्टेटमेंट आती है कि ओनली, इसके अलावा नहीं, इस तरह की जो रिजिड स्टेटमेंट बोलते हैं इसमें, या एक तरीके से एक्सट्रीम स्टेटमेंट, रिजिड स्टेटमेंट, उसके करेक्ट होने की पॉसिबिलिटी 99.99% जो है वो गलत होती है या उसकी पॉसिबिलिटी नहीं होती। तो सेकंड ऑप्शन जो है ऑटोमेटिकली इसमें कट हो जाएगा कि केवल एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यूज़ हो रहा है, दूसरा कोई इंस्ट्रूमेंट यूज़ नहीं हो रहा। आप सोच के देखिए कितना प्रैक्टिकली सही है। तो सेकंड जहाँ पर भी है वो कट हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए और ऑप्शन सी ये कट हो जाएंगे। अब हमारे पास दो ही ऑप्शन बचेंगे, ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी। पहला स्टेटमेंट तो सही होगा, ये सॉन्ग एंड डांस परफॉर्मेंस नहीं पता तब भी ऑटोमेटिकली सही होगा ऑप्शन के हिसाब से। थर्ड स्टेटमेंट आती है, it is perform to narrate the life and deeds of Lord Krishna. CCERT के अंदर क्लियर कट मेंशन किया गया है कि ये लॉर्ड कृष्णा के, की लाइफ और डीड्स से, उन्होंने जो एक्शन थे, उनके जो काम थे, उनके जीवन से रिलेट करते, उसको नरेट करते हुए परफॉर्म करते हैं। जितने भी डांस फॉर्म, फॉर्म्स हैं उनका एक रिलीजियस एंगल भी है और उसके बेसिस पर इस तरह के स्टेटमेंट को, यानी आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, उसके बाद ही आप लॉजिकली अटेम्प्ट कर पाएंगे। मैं ऐसे नहीं कि मैं कोई आपको तुक्का मारना सिखाऊंगा कि तुक्का मार दीजिए सही हो जाएगा। UPSC में तुक्का नहीं होगा। इंटेलिजेंस गैस या लॉजिकल अटेम्प्ट या ऑप्शन एलिमिनेट भी तभी होंगे जब हमने बेसिक जो है क्लियर किया होगा, हमें वर्ड्स के बारे में पता होना चाहिए। दूसरा, आपको स्टेटमेंट में उन वर्ड्स को जो है वो हिडन एक तरीके से एक मैसेज होता है, उसको आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा, उसके बाद ही हम लोग जो क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह है, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्यों आसान उसके बारे में बात करूंगा। यहाँ पर बात की जा रही है भारत में रेतवाड़ी सेटलमेंट का इंट्रोडक्शन जो हुआ था, या रेतवाड़ी बंदोबस्त भारत के अंदर जब इंट्रोड्यूस हुआ था ब्रिटिश रूल के अंडर, तो कौन-कौन पर्सन जो है उससे एसोसिएटेड थे। तीन स्टेटमेंट दी गई, तीन व्यक्तियों के नाम बताए गए, लॉर्ड कॉर्नवालिस, अलेक्जेंडर रीड और थॉमस मुनरो, राइट। इसमें अगर आप देखेंगे रेतवाड़ी सेटलमेंट भारत के अंदर आता है 1820 के आसपास, ठीक है, 1820, 1820 के आसपास आपको भारत में देखने को मिलेगा और खासकर साउथ इंडिया में इंप्लीमेंट किया गया था, ठीक है। अब लॉर्ड कॉर्नवालिस का जो टाइम पीरियड है वो 1793 तक ही है, या 1786 से लेकर 1793 के आसपास। तो पहला स्टेटमेंट गलत स्टेटमेंट है, यानी ये व्यक्ति इससे रिलेट नहीं हो सकते, राइट। ये इससे रिलेट नहीं होंगे तो क्या होगा, ऑप्शन एक यानी जो स्टेटमेंट नंबर वन है जिस पर्सन का नाम दिया गया है वो कट हो जाएगा।
ए, बी और डी, ये तीनों ऑप्शन कट हो जाएंगे। हमारे पास ऑप्शन नंबर सी ऑटोमेटिकली बाहर निकल कर आएगा। लेकिन याद रखिए गवर्नर जनरल, वॉइसरॉय, इनके बारे में हमें पता होना चाहिए, उनके टाइम पे मेन मेन क्या फंक्शन हुए, तभी हम जो है इन चीज़ों को एग्जीक्यूट कर पाएंगे। यानी UPSC में भी क्वेश्चन को कैसे इंटरलिंक किया जा रहा है उसके बारे में ध्यान रखिए। जब भी आप पढ़े, मैं हमेशा बोलता हूं कि Previous Year Question को प्रैक्टिस करिए, एनालिसिस करिए और उसके बाद जो है कंटिन्यू अपनी तैयारी को लेकर आगे बढ़िए। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सेकेंड और थर्ड। हिंदी वर्जन जो है इसका, उसके बारे में आप डाउनलोड कर लेना, दोनों हिंदी और इंग्लिश दोनों में ऑफिशियल पेपर है UPSC का, राइट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 14 है, ये वाला यहाँ पर आप देखेंगे, in the context of solving pollution problem what is are the advantage advantages of bio remediation technique. यानी बायो रेमिडिएशन या जैव उपचार जो विधि है उसके क्या बेनिफिट है, क्या लाभ है, इसके बारे में बात की गई है। यहाँ पर भी तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। It is a technique for cleaning up pollution by enhancing the same biodegradation process that occurs in nature. यानी ये एक तरीके से इस सेम आप इसमें फंक्शन करते हैं जिसमें जैसे बायो बायोडिग्रेडेशन प्रोसेस होता है जो नेचर के अंदर अकर करता है, राइट। मान लेते हैं इसके बारे में अभी हमें नहीं पता, कोई आइडिया नहीं है कि सही है कि गलत है। सेकेंड स्टेटमेंट देखिए, ध्यान से पढ़िए, यहाँ पर मेंशन किया गया any contaminant with heavy metals such as cadmium and lead can be readily and completely treated by bioremediation using microorganism. यहाँ पर बात की जा रही है कि बायो रेमिडिएशन से कैडमियम और लीड जैसी हैवी मेटल्स को आप कंप्लीटली ख़त्म कर देंगे। अगर आप इसमें ध्यान से देखेंगे जो बायो रेमिडिएशन टेक्निक यूज़ करते हैं वो काफ़ी हद तक जो है नेचर को एक तरीके से उसको वापस उसी जो ओरिजिनल शेप वो देने में काम कर सकती है, लेकिन वो कम्प्लीटली ट्रीटमेंट कर देगी। ये स्टेटमेंट भी एक्सट्रीम स्टेटमेंट है। मैंने कई बार बोला है कि एक्सट्रीम स्टेटमेंट जो होगी उसमें 99.9%, मैं फिर बोल रहा हूँ 0.01% की पॉसिबिलिटी हमेशा रहती है, लेकिन 99.9% स्टेटमेंट जो गलत होने की पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ पर आप देखेंगे सेकंड स्टेटमेंट होगी गलत। सेकंड स्टेटमेंट गलत होने के बाद दो ऑप्शन जो है वो ऑटोमेटिकली कट हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी। अब हमारे पास ऑप्शन सॉरी स्टेटमेंट नंबर 1 तो 100% सही होगी, मैंने पहले ही बोला था, मान लेते हैं कि इसके बारे में हमें नहीं पता तो ये सही होगी। और ऑप्शन नंबर 3 जो है जेनेटिक इंजीनियर जो है यूज किए जा सकते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्रिएट करने के लिए, ताकि डिज़ाइन किए जा सके बायो रेमिडिएशन के लिए। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, जेनेटिक इंजीनियरिंग का जो है यूज़ किया जा सकता है नए एक तरीके से क्रिएट करने में, और जो स्पेशली डिज़ाइन होंगे बायो रेमिडिएशन को लेकर। ये स्टेटमेंट सही होगी तो इसका मतलब क्या होगा, आंसर जो है 1 एंड 3 जो है इसमें आ जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 15 है।
इसमें पूछा गया था ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट ऑफ 1929 ये किसके बारे में डिस्कस करता है? ये वही बिल है, ये, ये वही एक्ट है जो असेंबली के अंदर जब सरदार भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने असेंबली के अंदर बम फे-, फेंका था, और ये एक्ट किसके बारे में, उसी के बारे में डायरेक्ट स्टेटमेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। तो ये बिल जो है लाया जा रहा था किस चीज़ को लेकर, ये एक सिस्टम ऑफ ट्राइब्यूनल होता जो स्ट्राइक्स पर, यानी जो, अ, ट्रेड यूनियंस है उनके स्ट्राइक्स पर बैन करने को लेकर ये एक्ट लाया जा रहा था, the trade dispute act of 1929 करके, राइट। तो इसको लेकर ये न्यूज़ में था, इसलिए इसके बारे में पूछा गया। लेकिन हिस्ट्री का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है और सरदार भगत सिंह, बटुकेश्वर दत्त, उनसे उन्होंने असेंबली के अंदर एक तरीके से बम फेंका था और इसके बाद जो है ये, अ, बिल को लेकर उस टाइम जो है ये बिल इसी पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में लाया जा रहा था 1929 को। यानी जब आप हिस्ट्री पढ़ें और कोई इस तरह का इवेंट हो या कोई इस तरह का घटनाक्रम हो, उसको कनेक्ट कर लीजिए कि इसका रीज़न क्या है, किस वजह से ये चीज़ें लाई जा रही है, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा राइट। सीधा सीधा स्टेटमेंट अगर आपको पता होगा तो हो जाएगा, नहीं पता होगा तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो ट्रेड डिस्प्यूट में चारों के अंदर ही ट्रेड से रिलेटेड है और हो सकता है सारे पॉसिबल हो, तो कोई कई सारी चीज़ें जो लॉजिकली अटैम्प्ट नहीं, उसमें आपको जो है बेसिक पता होना चाहिए, तभी आप कर, कर पाएंगे, राइट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 16 है। क्वेश्चन नंबर 16 बोल रहा है the local self government can be best explained as an exercise in, यानी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट या स्थानीय स्वशासन जो है कैसे एक्सप्लेन करता है खुद को, उसके बारे में पूछा गया। इसमें बोला गया कि फेडरलिज्म को, संघवाद को प्रमोट करता है, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन को प्रमोट करता है, एडमिनिस्ट्रेटिव डेलीगेशन को प्रमोट करता है, डायरेक्ट डेमोक्रेसी को प्रमोट करता है। देखिए डायरेक्ट डेमोक्रेसी तो भारत के अंदर है ही नहीं। डायरेक्ट डेमोक्रेसी का मतलब होता है कि आप किसी को रिकॉल भी कर सकते हैं, राइट टू रिकॉल भी कर सकते हैं। इस तरह का सिस्टम भारत के संदर्भ में इंप्लीमेंटेशन करने में प्रॉब्लम थी, इसलिए भारत में रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू डेमोक्रेसी जो है इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है, राइट। तो ये तो नहीं होगा option number D. Administrative delegation भी नहीं है क्योंकि ये इलेक्शन से रिलेटेड है, राइट। फेडरलिज्म हो सकता है बट इसमें दो स्टेटमेंट देखिए, democratic decentralisation, local self government का मतलब क्या है, डेमोक्रेसी के अंदर, प्रजातंत्र के अंदर सबकी भागीदारी हो और, अ, यहाँ पर आप देखेंगे प्रजातंत्र का विकेंद्रीकरण करेंगे, यानी हर लोगों की भागीदारी होगी। इसीलिए आप देखेंगे रूरल एरियाज़ में या, अ, अर्बन एरियाज़ के अंदर लोकल गवर्नमेंट को बनाया गया था ताकि हर व्यक्ति जो है पार्टिसिपेट करे, इवन एक तरीके से सामान्य नागरिक भी इलेक्शन लड़ सके, पार्टिसिपेशन कर सके। तो डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन है। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को अगर आप, अ, एक तरीके डेफिनेशन भी देखेंगे तो एग्जैक्टली ये डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन को प्रमोट करने को लेकर ये हुआ था, राइट। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, consider the following statements with reference to the constitution of India, the directive principle of state policy constitute limitation upon. देखिए directive principle of state policy, राज्य नीति के निर्देशक तत्व जो है भारत के संविधान में कैसे एक तरीके से लिमिटेशन लगाते हैं या नहीं लगाते, उसके बारे में बात की गई है। लेजिस्लेटिव फंक्शन या एग्जीक्यूटिव फंक्शन, यानी विधायिका के काम पर या आप देखेंगे कार्यपालिका के काम पर, तो दोनों में से किसी के ऊपर भी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाते। Directive principle of state policy, तीनों दोनों इन वर्ड्स को आप ब्रेक कर लीजिए। डायरेक्टिव का मतलब होता है डायरेक्शन, प्रिंसिपल का होता है, प्रिंसिपल का मतलब एक तरीके से सिद्धांत, स्टेट पॉलिसी का मतलब है राज्य जब भी कोई नीति बनाएगा उसमें डायरेक्शन का काम करेंगे। इन स्टेटमेंट को ब्रेक कर लीजिए, कई सारे आंसर आपको मिल जाएंगे। यानी जब आप क्वेश्चन को ब्रेक करना सीख जाएंगे तो बहुत सारे क्वेश्चन अपने आप इसमें सोल्व हो जाएंगे। तो लेजिस्लेटिव फंक्शन और एग्जीक्यूटिव फंक्शन दोनों में से किसी पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाते, बल्कि डायरेक्शन की तरह काम करते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 है। क्वेश्चन नंबर 18 में एक टर्म यूज़ करी गई है, डिजिटल सिंगल मार्केट स्ट्रेटजी। ये कई बार न्यूज़ में रहता है, इसके ये बेसिकली क्यों न्यूज़ में रहा और इसका किस ऑर्गेनाइजेशन से एक तरीके से लेना देना है उसके बारे में पूछा गया। आसियान है, ब्रिक्स है, यूरोपियन यूनियन है, जी ट्वेंटी है। देखिए ब्रिक्स और जी ट्वेंटी जो है वो इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, इसमें जैसे जी ट्वेंटी के अंदर ट्वेंटी कंट्रीज़ का एक ग्रुप है, ट्वेंटी मेंबर्स का एक ग्रुप है और ब्रिक्स में टोटल फाइव कंट्री है। तो ये, ये तो नहीं होगा। सिंगल मार्केट वहीं पर इंप्लीमेंट होती है जहां पर कंट्री आसपास होने की पॉसिबिलिटी हो, राइट। तो इसमें या तो आसियान हो सकता है या यूरोपियन यूनियन हो सकता है, दो ही पॉसिबिलिटी है। यहाँ पर इसके बाद बात करेंगे सिंगल मार्केट स्ट्रेटजी। देखिए यूरोपियन यूनियन और आसियान में डिफरेंस है। यूरोपियन यूनियन को अगर आप देखेंगे वहाँ पर यूरो एक करेंसी है तो सिंगल मार्केट तो वैसे ही वो है और डिजिटल मार्केट स्ट्रेटजी उसी से कनेक्ट करेगा। और दूसरा आसियान में, आसियान एक ग्रुप ज़रूर है लेकिन वहाँ पर अभी भी एक रिस्ट्रिक्शन है। जैसे यूरोपियन यूनियन के अंदर जो सिंगल मार्केट की डेफिनेशन को आप देखेंगे ब्रॉड पर्सपेक्टिव में, वहाँ पर पीपल्स के रिस्ट्रिक्शन नहीं होता कि बाउंड्री को क्रॉस कर सकते हैं, लेकिन आसियान में ऐसा नहीं है, राइट। तो इसमें डिफरेंस है। इसका जो राइट आंसर होगा वो है डिजिटल सिंगल मार्केट स्ट्रेटजी में यूरोपियन यूनियन, और इससे भी कनेक्ट कर सकते हैं क्योंकि यूरोप की कंट्री आसियान कंट्री से कहीं ज़्यादा एडवांस आपको देखने को मिलेगी डिजिटलाइजेशन को लेकर, इस चीज़ को लेकर भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। और वैसे भी यही इसका एक राइट आंसर होगा यूरोपियन यूनियन। 18 का आंसर होगा सी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 है और बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। At one of the places in India, if you stand on the seashore and watch the sea, you will find that the sea water recedes from the shoreline a few kilometers and comes back to the shore twice a day, and you can actually walk, uh, on the sea floor when the water recedes. The, this unique phenomena is seen at, यानी ये यूनिक फेनोमेना कहाँ पर देखने को मिलता है, आप हिंदी में ही पढ़ लीजिए। भारत में एक ऐसा स्थान है जहाँ यदि आप समुद्र किनारे खड़े होकर समुद्र का अवलोकन करें तो आप पाएंगे कि दो, दिन में दो बार समुद्री जल तटीय रेखा से कुछ किलोमीटर पीछे की ओर चला जाता है और फिर तट पर वापस आता है, और जब जल पीछे हटा होता है तब आप वास्तव में समुद्र तल पर चल सकते हैं। यह अनूठी घटना कहाँ देखी जाती है, इसके बारे में पूछा गया। तो इसका जो राइट आंसर होगा चांदीपुर सी होगा। क्यों होगा? आप चांदीपुर का ये ऑफिशियल वेबसाइट है गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा की, इसमें पढ़ लेना एग्जैक्टली। यहाँ पर आप देखना ये सेम चीज़ें आप देखेंगे। The Chandipur beach is one of the unique sea beaches in the country. The water of the sea recede off shore and proceed rhythmically, uh, rhythmically after a regular interval twice a day. The open beach without water encourage the tourist to walk into sea up to a distance of 5 kilometer. देखिए चांदीपुर एक इंपॉर्टेंट प्लेस है क्योंकि बहुत सारे, अ, मिसाइल टेस्टिंग को लेकर ये न्यूज़ में रहता है, तो कनेक्ट किया गया है साइंस एंड टेक्नोलॉजी से ज्योग्राफी को और ज्योग्राफी को करंट अफेयर से, तो अपने आप में कैसे कनेक्ट कर रहा है 360 डिग्री में, ये इंपॉर्टेंट। जितने भी हिस-, अ, फेमस प्लेसेस है, डिस्ट्रिक्ट्स है, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन की साइट पर ज़रूर देख लेना कि उसके बारे में कुछ फेमस है कि नहीं है, क्वेश्चन हो सकते हैं। देखिए हर एक नंबर की बहुत वैल्यू है, जितने ज़्यादा नंबर बूस्ट कर पाओगे उतना ही एग्जाम परस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, राइट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 20 है जो हमें पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर 20 जो है ये बात कर रहा है with reference to the provision of Benami Property Transaction Act 1988 PBPT Act, इसके बारे में पूछा गया है। मान लेते हैं कि इसके बारे में ना तो हमने सुना है और मान लेते हैं कि ये मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन में से एक है, राइट, कि बेनामी प्रॉपर्टी ट्रांजैक्शन एक्ट 1988 है, उसके बारे में तीन स्टेटमेंट दी गई है। पहली बात, a property transaction is not treated as a benami transaction if the owner of the property is not aware of the transaction, यानी एक प्रॉपर्टी जो बेनामी ट्रांजैक्शन में कंसिडर नहीं करी जाएगी अगर उस व्यक्ति को, अ, किसी प्रॉपर्टी के ओनर को ये पता ही ना हो कि ट्रांजैक्शन जो है उसके बारे में जानकारी नहीं हो। मान लेते हैं स्टेटमेंट हमें नहीं पता, option number, sorry statement number 1 जो है हमें नहीं पता, तो इसको एक बार होल्ड कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर पूछा है, सेकंड पूछा गया है, अ, सेकंड स्टेटमेंट है properties held benamis are liable for confiscation by the government, यानी ये जो प्रॉपर्टी है ये एक तरीके से कन्फिस्केशन की जा सकती है गवर्नमेंट के द्वारा अगर कोई बेनामी प्रॉपर्टी है तो। इसके बाद थर्ड स्टेटमेंट बोल रहा है कि इस एक्ट के अंदर 3 अथॉरिटीज़ इन्वेस्टिगेशन की होंगी, लेकिन ये अपीलेट मैकेनिज्म नहीं देते, यानी इस डिसीजन के अगेंस्ट जो अपील करने की परमिशन नहीं देगा। देखिए भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है और अगर किसी व्यक्ति को कोई डिसीजन से कोई एग्री नहीं करता तो उसको अपील करने की राइट है, तो ये स्टेटमेंट गलत है और अपील करने की अथॉरिटी है इस एक्ट के अंदर भी, और अगर आप इसको लॉजिकली भी देखेंगे तो अपील आप कर सकते हैं डिसीजन के अगेंस्ट। तो कुछ डिसीजन में 1% में अपील की परमिशन नहीं होती, बाकी जो है आपको अपील, अपील की परमिशन जो है वो देखने को मिलती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर 3 जो है वो गलत हो जाएगा। तो स्टेटमेंट, ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन डी थर्ड स्टेटमेंट गलत होने से ये दोनों हो जाएंगे गलत। अब हमारे पास दो ही ऑप्शन बचते हैं कि इनमें से कौन सा सही होगा। तो इसमें से अगर आप देखेंगे किसी व्यक्ति को नहीं पता कि प्रॉपर्टी एक तरीके से बेनामी है या नहीं है तो उसके अगेंस्ट एक्शन नहीं होगा, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है पहली। सेकंड स्टेटमेंट, इन दोनों में से मान लेते हैं कौन सी सही है कौन सी गलत है, तो इन दोनों में से सबसे ज़्यादा जो सही होने की पॉसिबिलिटी है कि कोई बेनामी प्रॉपर्टी है उसको कॉन्फिस्केशन कर सकती है गवर्नमेंट, सरकार जो है उसको कॉन्फिस्केट कर सकती है या सरकार जो है उसको जब्त कर सकती है, ठीक है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट है। तो आप देखेंगे कई सारे क्वेश्चन जो है वो स्टेटमेंट से ही सोल्व हो रहे हैं। बहुत सारे क्वेश्चन में हमें और ज़्यादा एक्स्ट्रा एफर्ट करने की ज़रूरत है। देखिए ये सीरीज जो है इसकी सक्सेस या अनसक्सेस जो है वो डिपेंड कम्प्लीटली करेगी आपके ऊपर। मैं अपनी तरफ से एफर्ट कर सकता हूँ, मैं ये नहीं कहता कि मुझे सब कुछ आता है, लेकिन मैं सिर्फ अपने एक्सपीरियंस का यूज़ कर रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चन में या पेपर के अंदर अपना स्कोर जो है बूस्टअप कर सकते हैं। और कंटिन्यू मेहनत करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। 2021 में जब 10 अक्टूबर को आप एग्ज़ाम देंगे तब आपको ये जो सीरीज़ है, मैं ये नहीं कहता कि आपको 100-150 नंबर का बूस्टअप दे देंगे, लेकिन आपसे अगर 20, 30, 40, 50 कुछ भी नंबर, अगर एक सिंगल नंबर भी आपका इंक्रीज़ होता है तो मैं अपने आप को इस सीरीज़ को सक्सेसफुल मानूंगा। और अगर 100, 200, 500, 1000 जितने भी बच्चों का एग्ज़ाम क्रैक होगा Prelims में, ये डेफिनेटली मेरे लिए प्राउड मोमेंट होगा, Parivartan IAS के लिए प्राउड मोमेंट होगा और आप सब के लिए प्राउड मोमेंट होगा। तो थैंक यू ऑल, जय हिंद।